जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty and bank Nifty हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट में आज अच्छी खासी सेलिंग Nifty के अंदर देखने को मिली। Mid cap and small cap एक और दिन और दोबारा से जो है वो सेल ऑफ की तैयारी जो है वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। डेली चार्ट्स अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे डेफिनेटली थोड़ा प्रेशर जो है हमें देखने को मिल रहा है। IT sector हज़ार पॉइंट की गिरावट, जो टीसीएस में टाटा सन्स ने हिस्सा बेचने की तैयारी करी है उसका इम्पैक्ट जो है डेफिनेटली हम लोगों को अब देखने को मिल रहा है। और रिलायंस दोबारा से जो है वो एक लैगार्ड की तरह काम किया। Bank Nifty ने आज बहुत ज़्यादा कोशिश करी अपने आप को होल्ड करने की। अगर आप इस वक्त देखो डेली टाइम फ्रेम पे अगर आप Bank Nifty को देखते हो तो एक और डोजी कैंडल जो है वो Bank Nifty ने बनाई है। अब आगे के लिए हम लोग क्या प्लान कर सकते हैं, क्या बैंकिंग एंड फाइनेंशियल्स में जो है वो दोबारा से एक फॉलो अप सेलिंग आएगी या फिर पूरे बाजार अब रिकवरी की तैयारी कर रहा है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करते हैं ग्लोबल मार्केट्स की, ग्लोबल मार्केट्स की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो ग्लोबल मार्केट्स की बात करते हुए हम लोग को एक चीज़ क्लियर दिखाई दे रही है कि आज यूएस फ्यूचर्स में अच्छा खासा दबाव है। कल रात को एनवीडिया की जो एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है उसमें कुछ बड़े अनाउंसमेंट की एक्सपेक्टेशंस थी, बट वहाँ पे कुछ ऐसा नया या कुछ बड़ा अनाउंस नहीं होने के कारण यूएस फ्यूचर्स में डेफिनेटली आज के दिन वीकनेस है। सवा सौ पॉइंट नीचे नैस्डैक है, सौ पॉइंट नीचे डाउ है। अगर हम यूरोप की बात करते हैं तो हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे भी है। अगर हम एशिया की बात करते हैं तो जापान ने फाइनली बहुत सालों बाद I think एक बहुत बड़ा टेक्टोनिक शिफ्ट जिसके बारे में बहुत ज़्यादा लोग अभी तक चर्चा नहीं कर रहे हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर भी आज मैंने आपको ये सुबह अपडेट नहीं दिया था, तो वीडियो में मेरा ये अपडेट देना बहुत ज़रूरी है कि जापान में जो वहाँ का सेंट्रल बैंक है, बैंक ऑफ जापान, उन्होंने बहुत सालों बाद जो नेगेटिव इंटरेस्ट रेट है, वहाँ पे आपको नेगेटिव इंटरेस्ट रेट मिलता था, उसको जो है बढ़ाकर अब पॉजिटिव इंटरेस्ट रेट में रहने की बात करी है। वहाँ पे टारगेट क्या रहता था, माइनस ज़ीरो पॉइंट वन से लेकर ज़ीरो के बीच में इंटरेस्ट रेट का टारगेट जो है वो रहता था, उसको बढ़ाकर ज़ीरो से लेकर पॉजिटिव ज़ीरो पॉइंट वन तक का जो टारगेट है वो जो है रहने के लिए वहाँ के जो सेंट्रल बैंक है उसने अनाउंसमेंट किया है। तो ये एक बहुत बड़ा टेक्टोनिक शिफ्ट है।
इससे इम्पैक्ट क्या पड़ सकता है? इससे इम्पैक्ट डेफिनेटली जो पड़ सकता है वो एफआईआई फ्लो के ऊपर पड़ सकता है, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को पता है जो मेन एफआईआईज हैं जो डेफिनेटली इंडियन मार्केट में जो इन्वेस्ट करते हैं आपके यूएस, यूरोप एंड जापान, यहाँ से जो है वो काफ़ी अच्छा फंड जो है हमें देखने को मिलता है। और देर आर सर्टेन फ्लोज और सर्टेन कंपनीज ऑफ यूएस जो जापान के थ्रू जो है वो इंडियन मार्केट में कैश फ्लो को इंजेक्ट करती थी। तो ये जो हल्कापन अब आएगा, जो लिक्विडिटी में ड्राई अप होगा, ये किस तरीके से बाजार पचाता है, ना ही सिर्फ जापान का बाजार, ना ही सिर्फ इंडिया का बाजार, बल्कि ओवरऑल जो ग्लोबल मार्केट है वो इस चीज़ को कैसे पचाता है, ये देखना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। एंड I think इसी वजह से आज जो है एशियन मार्केट्स में हल्का फुल्का दबाव था। जापान उतना नहीं गिरा, अगर आप फ्यूचर्स देखो फ्लैट है, बट किस तरीके से ये बाजार लेगा इस नई पॉलिसी को आगे चलते हुए, क्योंकि लगभग I think 1997 के बाद हाईएस्ट लेवल पे उनका जो करेंसी है uh, वो चल रही है, जो उनकी जापानीज येन है 150 के आसपास जो है वो चल रही है अगेंस्ट द डॉलर. तो देखते हैं आप किस तरीके का इम्पैक्ट ओवरऑल जापान डालता है, क्योंकि जापान कोई छोटी मोटी इकोनॉमी नहीं है, one of the biggest economies है। uh, हाँ सबसे बड़ी नहीं है, but definitely impact wise India के लिए काफ़ी क्लोज एलाई एक हम लोग बोल सकते हैं। तो ये रहा ग्लोबल मार्केट्स का पर्सपेक्टिव। अब अपने में क्या है यार, ठीक है, uh, हम लोग को एक्सपेक्टेशन थी आज ट्रेंड की, nifty में अच्छा खासा ट्रेंड मिला, but bank Nifty and financials आज तो एक चीज़ दोबारा से साबित हुई जो uh, मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि जिस इंडेक्स की एक्सपायरी है उसको ऑपरेटर जो है पूरी कोशिश करेगा कि उसमें आपका पैसा ना बन पाए, अगर आप जो है वो बायर हो तो, ठीक है। सेलर्स का अलग सिस्टम है, मैं एज अ बायर के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ, क्योंकि हमारी जो वीडियोस देखते हैं वो मोस्ट ऑफ द पीपल वो हैं जो छोटे कैपिटल वाले हैं, जो इंट्राडे बाइंग करना प्रेफर करते हैं, चाहे वो अपना ऑप्शन बाइंग हो गया या फिर फ्यूचर का एक एक लॉट बाय हो गया। तो उसमें भी अगर आप देखो तो बहुत ज़्यादा जो है वो वॉलेटिलिटी हम लोगों को देखने को मिली। अगर हम nifty फाइनेंस की बात करते हैं तो मैं पाँच मिनट का अगर चार्ट आप लोगों के सामने लगाता हूँ और सारी ड्राइंग्स एक बार के लिए मैं रिमूव कर देता हूँ। Just look at this chart. दो इंजेक्शन के अलावा, एक तो ये साढ़े दस बजे जो अपमूव आया, जहाँ से nifty फाइनेंस बीस हज़ार पाँच सौ पचास से सीधा कहाँ गया, सौ पॉइंट ऊपर, और उसके बाद सेकंड हाफ में ये जो मूव आया पाँच सौ पचास से इसने अटेम्प्ट किया छः सौ पचास तक का। ये इन दो मूवमेंट्स के अलावा बाजार ने पूरे दिन कुछ भी नहीं किया, ठीक है। एक बहुत ही छोटी रेंज, लगभग 40 पॉइंट 50 पॉइंट की रेंज में अपना 20,500 का एक इंडेक्स जो है वो आपका ट्रेड कर रहा था ऑन एक्सपायरी डे। तो ये चीज़ आप समझ के नोट कर लीजिए, आप आगे के लिए भी देख लीजिएगा। एक्सपायरी वाले दिन इंडेक्स में ट्रेंड मिलना, डायरेक्शनल ट्रेंड मिलना is next to impossible right now, जिस हिसाब से इन्होंने ऑपरेटर ने गेम बनाया हुआ है। चाहे आप नोटिस कर लीजिए, इस चीज़ को ऑब्जर्व कर लीजिए, बट मैं तो बहुत दिनों से ऑब्जर्व कर रहा हूँ और आप लोग के सामने इस चीज़ को रख ही रहा हूँ, ठीक है। तो अब कल banknifty की एक्सपायरी है, ठीक है, और उसके बाद हमारी मंथली एक्सपायरी अगले हफ्ते है। तो कल banknifty की एक्सपायरी में क्या हो सकता है? देखो, सबसे पहले अगर हम nifty का डेली टाइम फ्रेम जो है वो चेकआउट करते हैं, यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ हम लोगों के सामने जो है वो बन के आ रही है। अगर हम लोग यहाँ से ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करते हैं, ठीक है, तो यहाँ से आपको क्या दिख रहा है कि मार्केट जो है एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन को तो ब्रेक डाउन किया है, बट एक और ट्रेंड लाइन जो इस तरीके से हम लोग ड्रॉ जो है वो होती हुई दिखाई दे रही है, उसके आसपास आके जो है वो सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या रहेगा अब कल के दिन के लिए, इक्कीस हज़ार सात सौ नब्बे, twenty one thousand seven hundred and ninety, ठीक है, सेवन नाइन्टी, सेवन सेवेंटी फाइव, ये पंद्रह पॉइंट की एक इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल रेंज है। अगर कल nifty twenty one seven seventy five के नीचे सस्टेन करता है तब हम फ्रेश ब्रेकडाउन के बारे में सोचेंगे, वरना हो सकता है जैसा आज nifty फाइनेंस में हमें देखने को मिला उस तरीके का कुछ साइडवेज और मोमेंटम लेस डे हमें nifty में देखने को मिल सकता है, क्योंकि आज इनकी फेड मीटिंग स्टार्ट है। आज फेड मीटिंग स्टार्ट है, कल जो है वो फेड मीटिंग खत्म होगी और कल रात को जो यूएस फेड का बयान है, डिसीजंस है, सब कुछ आएगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट होगी कि फेड मीटिंग से पहले क्या यूएस मार्केट बड़ा ट्रेंड या बड़ा मोमेंटम देने को तैयार है क्या आज के दिन, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और इसके ऊपर हम लोग डेफिनेटली वॉच आउट करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है nifty के लिए। 21,775 मेरे लिए एक क्रूशियल लेवल है, यहाँ पे कॉन्फ्लुएंस ऑफ सपोर्ट्स आ रहे हैं। फ्रेश ब्रेकडाउन 21,775 के नीचे ही होगा। एंड uh, अगर आपको दोबारा से अब स्ट्रेंथ देखनी है इस बाजार की, 21,875 के ऊपर हम लोग नजर रखेंगे। 21,875 के ऊपर अगर ये बाजार सस्टेन करता है तो हम लोग एक अटेम्प्ट करेंगे for the targets of 21,975। तो इसके ऊपर हम लोग डेफिनेटली नजर रखेंगे। nifty का पुट कॉल रेशियो अगर मैं देखता हूँ 0.54 है, क्लियर ओवरसोल्ड है इस वक्त एक्सपायरी से दो दिन पहले। तो इस वजह से मैं थोड़ा कॉशियस हूँ कि एक शायद बाउंस या फिर आ, फॉल का एटलीस्ट रुकना इस लेवल पे बनता है, क्योंकि पुट कॉल रेशियो जो है वो काफ़ी हाई हम लोगों को दिखाई दे रहा है। बाकी एक अपडेट, टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर देन 94,000 से ज़्यादा हमारे मेंबर्स हैं, आप लोग का बहुत ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट अपने को मिल रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पे कोई भी मार्केट से रिलेटेड अपडेट, न्यूज़ कुछ भी होता है यहाँ पे मैं शेयर करता रहता हूँ, लेवल्स वगैरह। आज सुबह ही मैंने आपको 9:20 के आसपास बोल दिया था कि banknifty एंड फाइनेंशियल्स पे नज़र रखना, मार्केट को होल्ड करना है तो इन दोनों में स्ट्रेंथ आएगी, ठीक है। और आज फाइनेंशियल्स एंड बैंकिंग में आप देख रहे हो पूरे दिन होल्ड करने की कोशिश करी गई। Nifty बैंक बहुत इंटरेस्टिंग फेज के ऊपर Nifty बैंक जो है वो चल रहा है। अगर आप ये 15 मिनट टाइम फ्रेम है, ये आज का दिन जो है वो स्टार्ट हुआ है 19 तारीख। Just look at the range, bank Nifty किस तरीके से कितनी छोटी रेंज में इस वक्त आ चुका है। 46,300, 46,275 बहुत क्रिटिकल लेवल है कल के लिए। पिवटल लेवल हमने आज के लिए भी बोला था और कल के लिए भी ये है। अगर 46,300, 275 के ऊपर जब तक ये बाजार है, आप लोग इसको एग्रेसिव शॉर्ट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे important support confluence of levels बन रहे हैं। इसके नीचे अगर बाजार जाएगा तो 45,975 तक का ट्रेंड मिलेगा, तो 350 पॉइंट आपको इसके नीचे अगर क्लोजिंग मिलती है 15 मिनट कैंडल की, 5 मिनट की दो कैंडल्स के एटलीस्ट 10 मिनट नीचे टिकना चाहिए, तब अपने को अच्छा मोमेंटम मिलेगा 45,975 तक। ऑन द अपसाइड में 46,700 और 800 का टारगेट बनेगा अगर 46,275 और 325 के लेवल्स को ये होल्ड करता है। तो ये लेवल्स के ऊपर हम लोग डेफिनेटली नजर रखेंगे। Nifty बैंक की अगर हम पुट कॉल रेशियो की बात करें 0.66 है, Nifty से ज़्यादा स्ट्रेंथ है, इसका मतलब Nifty से थोड़ी ज़्यादा पुट राइटिंग हुई है, बट स्टिल ओवरसोल्ड जो है वो पुट कॉल रेशियो अभी के लिए बना हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। ग्लोबली डॉलर इंडेक्स में स्पेशली स्ट्रेंथ आई है जापान के डिसीजन के बाद, 104 के आसपास चला गया है, बॉन्ड यील्ड 4.33 के आसपास है। तो ग्लोबली अगर आप मैक्रो डेटा देखेंगे तो कुछ आपको ऐसा दिखाई नहीं देगा कि यार आज बैंक्स गिरे क्यों नहीं, ठीक है, इंडेक्स गिरा क्यों नहीं बैंक एंड फाइनेंशियल्स को। बट डेटा वाइज अगर आप चीज़ों को देखोगे, प्राइस एक्शन वाइज चीज़ों को देखोगे, तो आपको कुछ लॉजिक्स और थोड़ा इसमें जो ऑपरेटर गेम करता है एक्सपायरीज पे वो आपको दिखाई देने लगेगा। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।